Hello students, I am Ravindra Singh Sisodia और इस वीडियो में हम इलेवेंथ क्लास की Hornbill English Textbook का सेकंड लेसन, जिसका टाइटल है WeAreNotAfraidToDie if we can all be together. इसका अर्थ है कि यदि हम सभी साथ साथ रहें तो हमें मरने से भी डर नहीं लगता है। This is very interesting lesson और की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। रात बहुत लंबी खिंच रही थी, बहुत कड़ाके की ठंड थी और पानी का बाहर निकालना और जहाज को चलाना और रेडियो पे काम करते रहना जारी रहा। हम इमरजेंसी कॉल प्रसारित कर रहे थे, लेकिन दूसरे जहाज़ों से इसके बावजूद हमें कोई उत्तर नहीं मिला और दुनिया के इस दूर कोने में यह कोई आश्चर्यजनक बात नहीं थी। सू का सिर भयानक रूप से सूज गया था और उसकी दोनों आंखें काली और बड़ी हो गई थीं और अब उसने अपनी बांह पर एक गहरा कट दिखाया। और जब मैंने उससे पूछा कि उसने अपनी चोटों के बारे में पहले मुझे क्यों नहीं बताया, तो उसने उत्तर दिया कि मैं आपको चिंतित नहीं करना चाहती थी क्योंकि आप हम सभी को बचाने की कोशिश कर रहे थे। 3 जनवरी को सुबह तक पंपों ने पानी के स्तर को काफ़ी हद तक नियंत्रण में कर लिया था और अब हम रोटेशन में बारी-बारी से दो-दो घंटे का आराम कर सकते थे। लेकिन पानी के तल के नीचे अब भी कहीं बहुत बड़ी लीकेज थी और जांचने पर मैंने देखा कि सभी नावों के मुख्य मुड़े हुए ढांचे नीचे बॉटम तक चकनाचूर हो गए हैं, पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गए हैं। वास्तव में अलमारियों के कुछ खानों के सिवाय जहाज के मुख्य भाग के स्टारबोर्ड के सारे सेक्शन को कोई चीज़ थामे हुए नहीं थी। लहरों के हिट करने के बाद भी हम 15 घंटे से जीवित थे, पर हमारी वेव वॉकर पर्याप्त समय तक हम सबको इकट्ठा नहीं रख सकेगी जिससे कि हम ऑस्ट्रेलिया तक पहुंच जाएं।
मैंने अपने चार्ट्स चेक किए और कैलकुलेशन किया कि पूर्व की ओर कुछ सौ किलोमीटर की दूरी पर दो छोटे छोटे द्वीप हैं। उनमें से एक द्वीप एम्स्टर्डम फ्रेंच वैज्ञानिकों के प्रयोगों का बेस कैंप था। हमारी उम्मीद केवल यही थी कि हम इस विशाल महासागर में इन छोटे छोटे द्वीप, द्वीपों पर किसी तरह पहुँच जाएँ। पर जब तक हवा और समुद्र शांत नहीं हो जाते, हम जहाज़ नहीं चला सकते। हमारे अवसर बहुत कम ही रहेंगे कि हम आगे बढ़ सकें। विशाल लहरों के हिट करने के बाद हमारा ऑक्सिलरी इंजन बेकार हो गया था और 4 जनवरी को 36 घंटे तक लगातार पंपिंग करने के बाद, लगातार पानी बाहर फेंकने के बाद अब पानी की लेवल कुछ सेंटीमीटर नीचे तक पहुँच चुकी थी। और अब हम जो पानी आ रहा था अंदर, उसकी गति के हिसाब से काम कर सकते थे। हम जहाज़ के मुख्य मस्तूल पर अब पाल नहीं लगा सके थे। जहाज़ के मस्तूल को और पालों को नियंत्रित करने वाली रस्सियों पर दबाव केवल जहाज़ के मुख्य भाग के क्षतिग्रस्त हिस्से को खींच सकता था। इसलिए हमने तिकोने पाल को अपने मस्तूल के आगे फहराया और अब हम उस स्थान की ओर चल पड़े जहाँ मैंने सोचा था वे दो द्वीप स्थित थे। मैरी ने कुछ कॉर्नड बीफ और करारे बिस्किट निकाले और हमने लगभग दो दिन के बाद ये पहली बार भोजन किया था। पर यह राहत हमारे लिए कुछ ही समय के लिए थी। चार बजे शाम को हमारे पीछे काले बादल इकट्ठा होना शुरू हो गए और एक घंटे के अंदर हवा की गति 40 समुद्री मील की गति पकड़ने लगी।
और समुद्र का पानी ऊपर उठने लगा। सारी रात तक मौसम और ज़्यादा ख़राब होता चला गया और सुबह पाँच जनवरी तक हमारी स्थिति और ज़्यादा ख़राब हो गई। जब मैं अंदर बच्चों को सांत्वना देने के लिए अंदर गया तो जोन ने मुझसे पूछा कि डैडी, क्या हम मरने वाले हैं? मैंने उन्हें आश्वासन देने की कोशिश की और कहा कि हम मरेंगे नहीं। लेकिन जॉन ने अपनी बात जारी रखी और कहा कि डैडी, यदि हम सभी, आप, मम्मी, सू और मैं एक साथ रहेंगे तो हम मरने से नहीं डरेंगे। मेरे पास उसका उत्तर देने के लिए कोई शब्द नहीं थे और मैंने बच्चों का केबिन छोड़कर मैं बाहर आ गया और मैंने निश्चय किया कि जो भी मेरे पास था उससे मैं समुद्र से लड़ूं, अपनी कोशिशें जारी रखूं। स्टारबोर्ड की कमज़ोर साइड की रक्षा करने के लिए मैंने ये डिसाइड किया कि लाइलॉन की भारी रस्सी और 22 लीटर पैराफिन के दो प्लास्टिक बैरल्स जो कि उस समय लंगर के लिए उन्हें प्रयोग करते हुए मैं लहरों का सामना करने के लिए जहाज़ के मुख्य भाग का जो हिस्सा क्षतिग्रस्त नहीं हुआ था, उसको ऊपर उठाऊं। उस शाम मैं और मैरी एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए साथ साथ बैठे थे और जहाज़ की गति से टूटे हुए तख्तों से अधिक से अधिक पानी अंदर आ रहा था। हम दोनों ने ये महसूस किया कि अब हमारा अंत समय निकट है। लेकिन हमारा वेव वॉकर तूफ़ान को पार कर गया था और जनवरी सिक्स्थ को सुबह तक हवा की गति भी धीमी हो गई थी और मैंने सेक्सटेंट पर रीडिंग लेने का प्रयास किया। मैं चार्ट रूम में वापस गया और मैंने हवा की गति, मार्ग का परिवर्तन, विचलन और धारा पर काम किया, जिससे कि मैं अपनी स्थिति का आंकलन कर सकूँ। सबसे अच्छी बात यह थी जो मैं यह निश्चय कर सका था कि हम महासागर में एक लाख पचास हज़ार किलोमीटर अंदर किसी स्थान पर हैं और पैंसठ किलोमीटर लंबे चौड़े द्वीप की तलाश कर रहे हैं। जब मैं यह सोच रहा था, सू ने दर्द से परेशान होकर वो मेरे पास आ गई। उसके सिर का बायां हिस्सा काफ़ी सूजा हुआ था और उसकी काली आँखें संकरी हो गई थीं। उसने मुझे एक कार्ड दिया जो उसने खुद बनाया था। उसके आगे के हिस्से पर उसने मेरा और मैरी का एक व्यंग चित्र बनाया था। इसके नीचे लिखा था, यहाँ कुछ मजाक करने वाले लोग हैं। क्या उन्होंने आपको हंसाया? मैं भी खूब हँसी थी। उसके अंदर एक मैसेज था, ओ, मैं आप दोनों को बहुत प्यार करती हूँ। यह कार्ड यह आपको धन्यवाद देता है और हमें अच्छे की उम्मीद करनी चाहिए और ये किसी प्रकार हमको पूरा करना है। मैंने अपनी गणनाओं की बार बार जाँच की और हम अपना मुख्य कंपास खो चुके थे और मैं एक अतिरिक्त कंपास यूज़ कर रहा था जिसको चुंबकीय वेरिएशन के लिए ठीक नहीं किया गया था। मैंने इसे धीरे धीरे दर्शाया और हिंद महासागर के उस भाग में बहने वाली पश्चिमी धाराओं का अनुमान लगाया, उसके प्रभाव का अनुमान लगाया और लगभग दो बजे मैं डेक पर पहुँचा और मैंने लैरी को एक सौ पचासी डिग्री कोर्स घुमाने के लिए कहा। यदि हम लकी रहे तो मैंने अनुमान से कहा, लेकिन मुझे विश्वास नहीं है कि हम पाँच बजे तक उस द्वीप को देख सकेंगे। फिर भारी दिल से मैं नीचे अपने बंक पर जाकर चढ़ गया और आश्चर्यजनक तरीके से मैं ऊँघने लगा। जब मैं जागा तो शाम के छः बज चुके थे और अंधेरा हो रहा था। मैं जानता था कि हमसे वह द्वीप छूट गया है और जो पाल हमारे पास बचा था उससे हम वेस्टर्ली विंड्स के विरुद्ध पीछे वापस नहीं जा सकते थे। उस समय उलझे हुए बालों का सिर मेरे बंक के पास दिखाई दिया।
और जोनाथन ने मुझसे पूछा, क्या मैं आपके गले लग सकता हूँ? सू भी ठीक उसके पीछे खड़ी थी। मैंने पूछा, अब मुझे गले क्यों लगाया जा रहा है? तो मेरे बेटे ने उत्तर दिया, क्योंकि आप इस दुनिया में सबसे अच्छे पिता हैं और सबसे अच्छे कैप्टन भी हैं। आज नहीं जॉन, मैं भयभीत हूँ, मुझे डर लग रहा है। क्यों? आपको खुश होना चाहिए। सू ने बड़े विश्वासपूर्वक आवाज़ में कहा, आपको द्वीप मिल गया है। क्या? मैं चिल्लाया। वह ठीक हमारे सामने है। उन्होंने सबने मिलकर उससे कहा कि वह युद्धपोत जितना बड़ा आगे दिखाई दे रहा है। मैं दौड़कर डेक पर गया और एम्स्टर्डम द्वीप के उस सीमा रेखा पर पूरी तरह से उसे निहारता रहा। वह ज्वालामुखी चट्टान का सबसे ठंडा खंड था, जिस पर बहुत कम वेजिटेशन थी और वह संसार का सबसे सुंदर आइलैंड था। हमने उस रात तट के उस पार अपना लंगर डाल दिया और अगले दिन सुबह उन 28 वहाँ के रहने वाले लोगों ने हमें खुश कर दिया, क्योंकि उन्होंने हमें तट पर पहुँचने में हमारी मदद की। ज़मीन पर पैर पड़ते ही मैं लैरी और हर्ब के बारे में विचार करने लगा, जो कि मुश्किल क्षणों में खुश और आशावादी थे। और मैरी जो मुश्किल घड़ी में संकट के समय पूरे समय पहिए को पकड़े हुई थी। और सबसे अधिक मैं उस सात वर्ष की बच्ची के बारे में विचार करने लगा, जिसने हमें अपनी सिर की चोट से चिंतित नहीं किया था। बाद में इसके छह छोटे छोटे ऑपरेशन करने पड़े थे, जो कि स्किन और खोपड़ी के बीच में, जिससे कि बार बार थक्के न जमे। और उस छः वर्ष के छोटे बच्चे के बारे में भी मैं विचार कर रहा था, जो मरने से नहीं डरता था। Thanks for watching. यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और Share करें और मेरे चैनल को भी Subscribe करें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलती रहे। Thank you very much. God bless you.